Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको इस तरह से फ्लावर डिज़ाइन में जाली का वाला पैटर्न किस तरह से बनाते हैं वो दिखाऊँगी। इस कलर में वो थोड़ा विजिबल नहीं है तो मैं आपको दूसरे कलर में बना के दिखाती हूँ, जो कि बहुत ही इजी है और इसको आप फ्रॉक, शॉल, स्वेटर में बना सकते हैं। सबसे पहले मैं ऐसे इस कलर से दो सिलाइयाँ लगा लूँगी, आप बॉर्डर के बाद इसको स्टार्ट कर ले, कर सकते हैं। इस तरह से दो सिलाइयाँ लगाने के बाद ये मैंने नीडल सेलेक्टर ले लिया है, डिवाइडर। इसमें सेवन नीडल का गैप है, एक एक नीडल आगे और बीच में सेवन नीडल पीछे है। तो ये जो नीडल हमने आगे की हुई है, इसके दोनों साइड से इस तरह से सिंगल ट्रांसफ़र टूल ले लेंगे और इसके दोनों साइड से एक एक नीडल हम खाली कर लेंगे इस तरह से। जितनी भी नीडल आगे की है उन सब में हम इस तरह से एक एक नीडल दोनों साइड से। और डिज़ाइन को अच्छे तरह से समझने के लिए आपको वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखना होगा, जिससे कि आपको डिज़ाइन अच्छे से समझ में आ जाए और कोई कन्फ्यूज़न ना हो इस तरह से। अब जो खाली नीडल है उनको हम आगे कर लेंगे, पीछे नहीं छोड़ेंगे और फिर दो सिलाइयाँ लगाएंगे। इसको आप सिंगल प्लाई या थ्री प्लाई वाला जो धागा होता है इससे भी इजीली बना सकते हैं। अभी मैंने ये <clears throat> धागा यूज़ किया है, इसके अकॉर्डिंग मैंने इसको सेट टेन नंबर पे सेट किया है। ये वाली मेरी आगे है और ये वाली नॉब जो है ये पीछे है, जिससे ये होगा जो पीछे वाली जो नॉब है हमें हमारी नीडल्स आगे हो या पीछे हो दोनों बनेगी। इस तरह से दो सिलाइयाँ लगा ली है। इसके बाद जो जाली वाली नीडल है, जहाँ पे हमने पहले जाली बनाई थी उसके साइड वाला नीडल, जैसे यहाँ पे हमने जाली बनाई थी इसके साइड वाली नीडल को खाली करेंगे। इस साइड से भी हम ऐसे ही करेंगे इस तरह से। तो बीच में थ्री नीडल का गैप हो गया। जो फर्स्ट रो में हमने किया था उसमें हमारा बीच में एक नीडल का गैप था और यहाँ पे हमारा थ्री नीडल का गैप हो गया। एक जो सेंटर में थी नीडल वो वाला और दोनों साइड से जो दो जाली बनाई थी वो वाली नीडल्स भी। तो इस तरह से हम जो फंदे उनको ट्रांसफ़र कर लेंगे। जो खाली नीडल है उनको हम आगे कर लेते हैं। फिर हम टू सिलाइयाँ लगाएंगे, वन टू। और जैसे अगर कोई जाली नीडल आगे नहीं हुई और नहीं बना तो आप उसको इस तरह से मैनुअल भी बना सकते हैं। उसके लिए आपको पूरी सिलाई निकालने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे ध्यान, ये जाली वाला नीडल है, उससे आगे वाली नीडल को हम लेंगे। आप इस तरह से भी इसको ध्यान रख सकते हैं। जो सेंटर फर्स्ट रो में जो हमने सेंटर में था नीडल, उसके दोनों साइड से एक एक नीडल खाली कर लेंगे। जो नीडल हमने आगे की थी वही। तो फर्स्ट रो जब हम बना रहे थे तो उसमें हमारी एक नीडल का गैप था, फिर थर्ड रो में हमारा थ्री नीडल का गैप है और ये फिफ्थ रो में फिर से वन नीडल का गैप है इस तरह से। अब जो खाली नीडल है उनको हम आगे कर लेंगे और दो सिलाइयाँ लगाएँगे। वन टू। अब हमें इसमें दूसरा डिज़ाइन, दूसरा फ्लावर का डिज़ाइन बनाना है तो उसके लिए हम दो सिलाइयाँ लगा लेंगे। उसके बाद ये डिज़ाइन हम स्टार्ट करेंगे। इसको आप या तो सीधा जैसे एक के ऊपर एक डिज़ाइन भी डाल सकते हो, नहीं तो एक साइड में डाल सकते हो, जैसे आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगता है वैसे। जैसे पहले हमने ये वाली नीडल आगे की थी, इनके साइड में खाली, अब इनके बीच में मैं डिज़ाइन डालूँगी। जैसे जो सेवन नीडल खाली आगे की थी तो इस तरह से। यहाँ पे फिर से हमें जो फर्स्ट रो हमने बनाई थी वैसे ही इसको करना है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करें। और अगर आप ऑनलाइन क्लासेस लेना चाहते हो तो उसके लिए आप मेरे व्हाट्सएप नंबर जो स्क्रीन पे शो रहा है उस पर कांटेक्ट कर सकते हो। सारी इन्फॉर्मेशन उसमें आपको मिल जाएगी। और अगर आप कार्ड वाली मशीन को चलाना सीखना चाहते हैं तो उसके लिए आप मेरे दूसरे चैनल रुद्रा क्रिएशन को सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इस तरह से हमने नीडल्स, जो खाली नीडल थी उनको भी हम आगे कर लेंगे और दो सिलाइयाँ लगाएंगे। अब जैसे हमने फर्स्ट रो में किया था, बीच वाली नीडल के दोनों साइड से एक एक नीडल ट्रांसफ़र कर लेंगे। जैसे ये हमारी सेंटर वाली नीडल है तो उसके दोनों साइड से हम एक एक नीडल साइड में कर लेंगे। अब जो खाली नीडल है उनको हम आगे कर लेंगे और दो सिलाइयाँ लगाएंगे। यहाँ से ये एक नीडल हमारी फिर से नहीं बनी है तो इसको हम वैसे करेंगे, दोनों को इस तरह से लेंगे और जो लॉक है नीडल का उससे पीछे ले जाएंगे और जो पीछ ऊपर वाला धागा है उसको लॉक में लाएंगे और उसको बना लेंगे तो इस तरह से, और दो सिलाइयाँ लगा लेंगे। इसके बाद फिर से आप यही डिज़ाइन कंटिन्यू कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। इस तरह से आप इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। Thank you.